दोस्तों क्या आपको पता है कि आस्मान में बिजली क्यों चमकती हैं और बादल क्यों गरस्ते हैं नहीं पता तो चलिए हम आपको बताते हैं दोस्तो आपने अपने घर में या बाहर बिजली की तारों में उत्पन छोटी चिंगारी तो देखी ही होगी अकास की बिजली भी इसी चिंगारी की तरह होती है बस अंतर ये होता है कि ये चमकने वाली बिजली बड़े पैमाने की चिंगारी होती है दोस्तो बादलों में नमी होती है और ये नमी बादलों में जल के बहुत बारिक कणों या बर्पके क्रिश्टल के रूप में होती है दोस्तो जब हवा और इन जलकणों के बीच में घर्षन होता है तो इस घर्षन से जलकण आवेशित हो जाते हैं यानि चार्ज हो जाते हैं दोस्तो बादलों के कुछ समुध धनात्मक मतलब पॉजिटिव तो कुछ रिनात्मक मतलब की नेगेटिव अविशित हो जाते हैं धनात्मक और रिनात्मक अविशित पादल जब एक दूसरे कोई समीब आते हैं तो टकराने से अति उच्छ शक्ति की बिजली उत्पन्न हो जाती है धारा के प्रवाहित होने से रोसनी की तेज चमक पैदा होती है अकास में या अकसर दो तीन किलोमेटर की उच्छाई पर ही उत्पन्न होती है दोस्तों इस चमक के उत्पन्न होने के पाद हमें बादलो की गरज भी सुनाई देती है हवा में गर्मी आने से या अध्दिक तेजी से फैलती है और इसके लाखों करोरों अनू आपस में चकराते हैं इन अनू के आपस में चकराने से इक गरज के अवाज उत्वन्न होती है दोस्तों ये गरशती हुई बिजली हमारे उपर गिरे तो हमारे क्या होगा हम तो भगवान को प्यारे हो जाएंगे लेकिन दोस्तो एक शक्स ऐसे है जिनको ये बिजली का गरच फायदा कर गया जी हाँ दोस्तो एडवीन रॉबिंसन नाम के एक शक्स जो जन्मसी अंदे और बहरे थे लेकिन सन 1980 में इन पर 88 बिजली गिरी जिसके बाद इनकी देखने वा सुनने की सक्ति वापस आगे दोस्तो क्या आपको ये पता है कि दुनिया की सबसे खतरनाग चिटी कौन सी है या फिर ये तो पता हुआ कि दुनिया की सबसे जहरीली चिटी कौन सी है नहीं पता तो दोस्तो जो पता नहीं होता वही तो हम बताते हैं तो आईए आपको ले जाते हैं चीटियों की दुनिया में दोस्तो दुनिया भर में चीटियों की कुल 12,000 से व्यदिक प्रजातिया पाई जाती है क्या आप जानते हैं कि चीटिया अपने जीवन काल में बीना सोय लगातार काम करते रहती है दोस्तो एक खास रसायन के द्वारा चीटिया एक दूसरे से संपर्क साथी है यही कारण होता है कि चीटिया एक सीधी रेखा में चलते रहती है दोस्तो अगर किसी दूसरे गंद के कारण इनका संपर्ग तूट जाए तो यह अपने रास्टे से भटकने लगती है दोस्तो चीटियों को कपूर और लॉंग की गंद बिल्कुल भी पसंद नहीं होती है यही कारण होता है कि अगर आप कपूर और लॉंग कोग जीज स्थान पर रख देंगे वहाँ चीटिया बिल्कुल भी नहीं आएंगे चाहे उसी स्थान पर मिठाई से बड़ा डिबद के ओना हो दोस्तों अब बात करते हैं दुनिया की सबसे खतरनाग चीटी जो कि आस्टेलिया में पाय जाता है जिसका नाम बूल डॉग एंट है जी हाँ दोस्तों यह वो चीटी होती जो दुनिया की सबसे खतरनाग चीटियों में से एक है सबसे खतरनाग चीटी के बारे में तो आपने जान लिया आईए जानते हैं चीटी के एक और प्रजाटी के बारे में जो अपने नाम के अनुसार ही काम करती है जी हाँ दोस्तों चीटी के एक और प्रजाटी जिसका नाम होते हैं बुलेट चीटी दोस्तो यह सबसे ज़्यादा जहरिली चीटी में से एक है जी हाँ दोस्तो अगर यह चीटी आपको काट ले तो आप भगवान को भी प्यारे हो सकते दोस्तो दुनिया में चीटियों की सबसे अधिक प्रजाती काले रंके चीटियें भी होती उसके बार लाल रंके होती है दोस्तो आपको जानकर हैरानी होगी कि कुछ चीटियों की प्रजाती हरे रंकी और कुछ चीटियों की प्रजाती कीले रंके भी होती है दोस्तों कि आपने कभी ये सोचा है कि लड़कियों के शर्ट में बटन लेफ्ट साइड में क्यों होते हैं तो आईए जानते हैं महिलाओ और पुरुषों के शर्ट में बटन अलग-अलग साइड में होने से लेकर कई तरक दिये जाते हैं रहा जाता है कि पुरुषों को बटन खोलने या बंद करने के लिए बाएं हाथ का सहारा लेना पड़ते हैं इसलिए उनके शर्ट में दाई तरफ बटन होते हैं वही महिलाओं के साथ में एक काम उल्टा होता है इसलिए महिलाओं के कपड़े में बाई तरफ बटन होते है दोस्तों शर्ट में बटन का साइट अलग-अलग होने के पीछे एक तरक ये भी दिया जाता है कि पुराने जमाने में महिलाएं खोड़े चलाती थी और ऐसे में वो बाई तरफ बटन वाली शर्ट पहनती थी ताकि हवा के कारण उनकी शर्ट खुले नहीं इसके बाद से ये कॉंसेप्ट यू है बरकरार रह गया और मेकर्स ने इस तरह की शर्ट बनाना शुरू कर दिया दोस्तों कहा ये भी जाता है कि पहले पुरूर दाय हाथ में तलवार रखते थी जबकि महिलाएं अपनों बच्चों को असानी से गोधी में लेने के लिए बाई हाथ के इस्तिमाल करते थी ऐसे में महिलाओं के शर्ट में बटन को बाई तरफ लगा दिया गया ताकि वो अपनी दायने हाथ को खोल कर सिसु को इस्तन पान करा सके